हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? तो आज मैं सो के उठी और नहाने जाने से पहले मैंने अपने बालों की कंडीशन देखी जो कि बहुत फ्रीजी और रफ हो रहे थे। और मेरे पास हेयर स्पा क्रीम घर पे ही पड़ी हुई थी, मैं आजकल बाहर जा नहीं रही हूँ तो मैंने सोचा चलो आज घर पे ही स्पा किया जाए। तो ये जो क्रीम है ऑलरेडी मैं तीन बार यूज़ कर चुकी हूँ और थोड़ा सा बचा हुआ था तो आज मैंने अपने बालों को दो पार्टीशन में डिवाइड किया और पूरे बालों में अच्छे से हेयर स्पा क्रीम यूज़ की और डब्बा भी खाली हो गया था। और ये जो क्रीम है उसको लगभग 45 मिनट तक अप्लाई करना होता है बालों में। तब तक मैंने देखा फ्रिज में मेरे पास फेशियल किट काफ़ी टाइम से पड़ी हुई थी डायमंड की, जो कि मैंने I think Flipkart से मंगाई थी तो मैंने सोचा चलो आज इसको अप्लाई किया जाए। और मैंने अपने फेस की कंडीशन देखी, बहुत ज़्यादा डल डार्क सर्कल और पिंपल्स भी हो रहे थे आजकल। तो बस ये जो क्रीम है उसको आप सिस्टमेटिक वे में ऑलरेडी सब लिखा होता है तो step by step easily use कर सकता है कोई भी। तो बस थोड़ा सा आंखों को अवॉइड करें और पहले स्टेप पे मैंने ये जो क्रीम अप्लाई की, उसके बाद इसको पाँच मिनट रखने के बाद मैंने अपना फेस वॉश किया। और बस दूसरे नंबर पे आप देख सकते हैं उसमें लिखा है स्क्रब तो आप अपने फेस को ड्राई करें और ये जो स्क्रब है उसको पाँच मिनट तक अप्लाई करें। और पाँच मिनट के बाद आप हल्के हल्के हाथों से इसको रगड़ सकते हैं, जिससे ये जो डेड स्किन और ब्लैक हेड्स वगैरह हैं वो ईजिली निकल जाते हैं। उसके बाद आप देख सकते हैं चेहरा इतना सॉफ्ट और इतना अच्छा हो गया था। तो बस उसके बाद तीसरे नंबर पे जो क्रीम थी इसको मैंने अप्लाई किया और ये जो क्रीम है इसको पाँच से सात मिनट तक तब तक कंटिन्यू फेस पे लगाना जब तक ये जो क्रीम है चेहरे को पूरा सोख ना ले और विजिबल ना हो जाए। बस उसके बाद फेस वॉश किया तो फिर मैं देख रही मेरे चेहरे की कंडीशन काफ़ी हद तक अच्छी हो गई थी। और ये जो जेल है ये तो मेरा सबसे ज़्यादा फेवरेट है। इसको लगाने के बाद पूरा चेहरा एकदम ट्रांसपेरेंट सा नजर आता है और शाइन भी करता है और इतनी कूलिंग देता है ये जेल। तो मैंने इसको काफ़ी टाइम तक नेक पर और फॉरहेड पर पूरे फेस पे अच्छे से अप्लाई किया और देख सकते हैं इतने अच्छे से स्मूथ और चिकना हो गया था मेरा पूरा फेस। तो बस इसको वॉश करने के बाद last but not the least face pack जिसको मैंने अप्लाई किया और मेरे बाल भी पूरी क्रीम को अच्छे से सोख चुके थे तो मैं भाग के गई बाथरूम में नहाने के लिए। और बस फिर मैं नहा के सबसे पहले आपको फेस दिखाया तो मैंने सिर्फ मॉइस्चराइजर यूज़ किया था बायोटिक का। काफ़ी अच्छा इसका रिजल्ट है और कुछ भी मैंने अप्लाई नहीं किया, आपको डायरेक्ट दिखा रही हूँ। तो जो फेस में डार्क सर्कल है और डेड स्किन वगैरह थी काफ़ी हद तक रिमूव हो गई थी और चेहरा इतना ज़्यादा शाइन और इतना अच्छा लग रहा था। उसके बाद बाल मेरे अभी गीले थे, मैंने सोचा पूजा करने के बाद मैं आपको अपने बाल भी दिखाती हूँ, तो बाल भी सूखने के बाद काफ़ी हद तक अच्छे हो गए थे। तो मेरा तो ऐसे ही था आज का दिन। Thank you, bye.